हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आप लोग तो जानते ही होंगे बजाज को, और बजाज की एक ऐसी अपडेट आई है कि आने वाले टाइम पे ये हो सकता है, शायद ये हो सकता है कि बजाज की गेम ही पलट जाए। तो बेसिकली बजाज को आप जानते हैं लो रेंज की बाइक के लिए, मिड रेंज की बाइक के लिए, लेकिन अगर मैं कहूँ कि आने वाले टाइम पे ऐसा भी हो सकता है कि बजाज को आप सुपर बाइक्स के लिए जानेंगे। हाँ जी दोस्तों, मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ, ऐसा ही कुछ हुआ है। हाँ जी दोस्तों, हुआ क्या है कि बजाज ने एक नया नाम ट्रेडमार्क कराया। अब आप कहेंगे कि यार इसमें कौन सा नई बात है, बहुत से नाम पहले भी ट्रेडमार्क कराए जो बाइकें आज तक देखने को नहीं मिली हैं, इन फ्यूचर देखने को मिल सकती हैं। लेकिन इस बार का नाम आप सुनेंगे तो आप खुद समझ जाएंगे। इस बार जो नया नाम रखा गया है उसका नाम है Twinner. हाँ जी दोस्तों, अब Twinner ये वही बाइक कही जा रही है जो बेसिकली एक 500 सीसी की बाइक होगी जिसमें Twin Cylinder Engine होगा। हाँ जी दोस्तों, मैं अगेन कहना चाहूँगा 500 सीसी का इंजन है, लिक्विड कूल रहेगा और जो आपका Twin Cylinder Engine रहेगा और साथ ही साथ पैरेलल ट्विन, मतलब जो ट्विन सिलेंडर है वो पैरेलल ट्विन रहेगा, we twin नहीं रहेगा। यहाँ पे मैं क्लियर कर दूँ। और इसकी जो पावर है वो 55 से लेके अराउंड अराउंड आपको 65 bhp तक मिलने की उम्मीद है। तो हाँ जी दोस्तों, बजाज बेसिकली सुपर बाइक्स की रेंज में कदम रखने जा रहा है। अगर मैं अपनी बात करूं तो यार ये एक बहुत ज़्यादा अच्छी न्यूज़ है कि एक इंडियन कंपनी अब डे बाय डे अपने आप को इतना अपग्रेड कर चुकी है कि अब वो सुपर बाइक्स निकालने जा रही है। तो इससे अच्छी न्यूज़ तो एक इंडियन के लिए हो ही नहीं सकती। उसके अलावा मैं बात करूं तो देखिए, आप समझिए इस बात को कि बजाज अकेले इस इंजन को नहीं क्रिएट कर रहा है। बजाज और प्लस KTM जो उनकी एक पार्टनर कंपनी है, 49% जो स्टेक्स हैं वो बेसिकली बजाज के पास हैं। तो उन्होंने मिलके, मतलब KTM और बजाज ने दोनों ने मिलके इस इंजन को क्रिएट किया। अब ये वही इंजन है जिसकी इन्फॉर्मेशन पहले भी हम कई बार सुन चुके हैं, लेकिन बजाज की बाइक के लिए नहीं, KTM की बाइक के लिए। हाँ जी दोस्तों, ये वही पैरेलल ट्विन इंजन है जो KTM 490 Duke में आपको मिलेगा, RC 490 में मिलेगा, 490 सुपर मोटो और एंड्योरो में आपको देखने को मिल सकता है। तो बहुत सारी बाइक्स में ये जो इंजन है आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन आपको पहले भी पता है कि डोमिनार की जो बाइक है उसमें KTM का इंजन यूज़ किया जाता है और जो पल्सर 200 है उसमें भी आपका KTM का इंजन यूज़ किया जाता है। तो ऑब्वियसली बात है, इतना जब तगड़ा जॉइंट वेंचर है दोनों कंपनी का, इतनी तगड़ी पार्टनरशिप है, तो ऑब्वियसली बात है वही इंजन जो KTM का इंजन है उसी इंजन को बेसिकली इस सुपर बाइक में, Twinner बाइक में यूज़ किया जाएगा। अब देखिए, कुछ चीज़ें अभी भी क्लियर नहीं है कि इस बाइक का नाम Twinner ही रहने वाला है, फ्लोर रहेगा, फ्लोरा रहेगा, न्यूरॉन रहेगा, बहुत सारे नाम कंपनी ने पेटेंट कराए हुए हैं, तो कुछ भी नाम हो सकता है, लेकिन Twinner नाम मेरे हिसाब से जचेगा। और इसके साथ साथ मेरे हिसाब से डोमिनर, डोमिनर 500 को भी मतलब लॉन्च करना चाहिए। अब काफ़ी लोग जानना चाहते होंगे प्राइस के बारे में, तो प्राइस के बारे में कुछ भी आइडिया लगा पाना बहुत ज़्यादा जल्दबाजी होगी और ये कह पाना कि KTM की पहले आएगी या बजाज की पहले बाइक आएगी, ये भी बहुत ज़्यादा जल्दबाजी हो जाएगी। लेकिन लॉन्च डेट के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन तो हमारे पास है। देखिए, लॉन्च डेट की अगर मैं बात करूँ तो में ही ये बाइक आपको देखने को मिलेगी, यानी एक साल का लंबा इंतजार आपको करना पड़ सकता है। इसके अलावा एक इंफॉर्मेशन और है, आपको पता ही होगा बजाज और ट्रायम्फ का भी ज्वाइंट वेंचर काफ़ी टाइम से चल रहा है और इन दोनों कंपनियों की अगर मैं नज़र की बात करूं तो वो है रॉयल इनफील्ड की मार्केट में। आपको पता ही है मिड रेंज में रॉयल इनफील्ड डोमिनेट करता है बहुत बुरी तरीके से। 90% से ऊपर की मार्केट, इंडिया की मार्केट मतलब रॉयल इनफील्ड के पास है। तो उस मार्केट में ट्रायम्फ की नज़र है और ट्रायम्फ को पता है कि भैया अकेला तो ये मैं कर नहीं सकता, तो बजाज का साथ लेना ही पड़ेगा। और ये भी कहा जा रहा है कि जो ये 500 सीसी का पैरेलल ट्विन इंजन है, ये सेम इंजन ट्रायम्फ की बाइक में भी हमें देखने को इन फ्यूचर देखने को मिल सकता है, लेकिन ये भी एक साल के लंबे इंतज़ार के बाद 2023 में ही पॉसिबल हो सकता है। इससे पहले की बात करूं तो भाई इंफॉर्मेशन कुछ ऐसी आती थी, ट्रायम्फ की इंजीनियरिंग यूज़ की जाएगी, बजाज की सर्विस यूज़ की जाएगी और जो भी उनका प्रोडक्शन हाउस है उसको यूज़ किया जाएगा और दोनों को मिला के ट्रायम्फ के नाम से एक बाइक बनाई जाएगी। लेकिन यहाँ पे गेम टोटली पलट चुकी है, क्योंकि अब जो इंजन भी है वो भी आपका बजाज ही दे रही है, एक तरह से बजाज ही दे रही है। मतलब KTM की कंपनी है, पार्टनरशिप कंपनी है, KTM से लिया, बजाज के पास आया और उसको ट्रायम्फ में फिक्स कर दिया, तो मतलब कह सकते हैं कि बजाज का ही इंजन है एक तरह से। तो यहाँ पे बस अब ट्रायम्फ का नाम होगा उस बाइक में और जो डिज़ाइन वर्क होगा वो ट्रायम्फ का होगा। ओवरऑल कह सकते हैं कि इंजन वर्क वगैरह टोटली अब बजाज के पास ही रहने वाला है। तो भैया अब ये वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं, लेकिन जाने से पहले मैं जानना चाहता हूं कि ये दोनों इन्फॉर्मेशन, क्योंकि अब ट्रायम्फ के बारे में भी छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको दी है मैंने, तो कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और आप क्या एक्साइटेड हैं, क्या आप चाहते हैं कि Bajaj super bike, basically Bajaj एक सुपर बाइक बनाए, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतने, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।